नमस्ते किसान भाइयों, KHANDESH GOAT FARM ये अपने यूट्यूब चैनल पर सभी किसान भाइयों का स्वागत है। हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं ओपन ग्रेजिंग पर ये हम लोग ओपन ग्रेजिंग नहीं कर रहे, क्योंकि जब भी हम लोग कमर्शियल गोट फार्मिंग की बात करते हैं तो हम लोग उसमें ओपन ग्रेजिंग के लिए ज़्यादा महत्व नहीं देते, क्योंकि ओपन ग्रेजिंग के बहुत सारे ड्रॉबैक्स है, उसमें बहुत सी कमियाँ हैं, जिससे कि गोट फार्मिंग बिजनेस में वर्किंग करते समय या उसके अंदर से जो इनकम आता है उसमें बहुत सारी दिक्कत आ जाती है। तो ये जो ग्रेजिंग कर रहे हैं हम लोग, इसको close grazing करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि बाकी जो कंट्रीज़ है, जो डेवलप कंट्रीज़ है, वहाँ पर हम लोग देखते हैं गाय भैंसों के लिए स्पेशली कुछ लैंड होती है जिसमें प्लांटेशन किया होता है अलग-अलग तरह के चारों का, और उसको क्लोज़ करके जानवर उसी के अंदर चरते हैं। तो हम लोग अगर उस तरह से वर्किंग करना चाहते हैं अपने यहाँ पर, तो कुछ चारे हैं जिनका प्लांटेशन हम करके इस तरह से हमारे जानवर अपने ही खेत में चरने के लिए छोड़ सकते हैं। तो उस तरह से अगर हम लोग सोचें तो कौन-कौन से चारों का प्लांटेशन और किस हिसाब से करना चाहिए, ये हम लोग यहाँ पर देखेंगे। सो स्पेशली देखिए, हम लोगों ने अभी ये dashrath का प्लांटेशन किया हुआ है और यहाँ पर हम लोग जानवरों को खुले में छोड़ देते हैं। तो देख सकते हैं आप, जानवर ऊपर से कटिंग कर लेते हैं और नीचे से जैसी ही कटिंग हो जाती है तो dashrath नीचे से और एक बार बढ़ना शुरू हो जाता है जहाँ से पत्तों से। तो यहाँ पर प्लस पॉइंट क्या होता है, तो भाई हमें चारा कटाई के लिए जो भी मैन पावर का खर्चा है वो बच जाता है, और साथ ही साथ अपने जानवर एक नेचुरल तरीके से भी चारा खा के ग्रो करते हैं। तो इसमें हम लोग dashrath का सबसे बढ़िया रोल है, और इसमें हम लोग सुपर नेपियर, नेपियर या फिर बरसीम, इन चारों का इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह के close grazing के लिए। पर इसमें हम लोग जो अपना रचका होता है, ये एक प्लांट है रचका का, यहाँ पे इसके अंदर पिछले साल यहाँ पे रचका था तो ये बचा हुआ प्लांट है एक। रचका में हम लोग ओपन ग्रेजिंग नहीं कर सकते, क्योंकि रचका में प्रोटीन ज़्यादा होने के कारण बहुत बार ब्लोटिंग के कारण, मतलब पेट फूल जाता है जानवरों को, अगर फ्रेश रचका खा लेता है वो, तो उस हिसाब से दिक्कत आती है रचका में। तो dashrath एक बढ़िया ऑप्शन है close grazing के लिए, अगर हम लोग सोचते हैं हमारी लैंड में कोई चारे का प्लांटेशन करने के लिए। सिर्फ हमको क्या करना होता है इसमें close grazing में, एक पर्टिकुलर एरिया देख सकते हैं हम लोग, हमने आधा जो dashrath है उसी के अंदर जानवरों को छोड़ा हुआ है और उसके बाद उनको कंट्रोल कर रहे हैं आधे में ही रहने के लिए, और जो बचा हुआ आधा dashrath है देख सकते हैं हम लोग, यहाँ पर हम लोग जानवरों को नहीं आने देते। तो हम लोग क्या करते हैं, तीन से पाँच दिनों तक एक जगह पे जानवरों को चराते हैं और उसके बाद में जगह बदल लेते हैं, तो फिर आगे हम लोग उनको चराते हैं। वैसे हम लोग अगर नेपियर में करते हैं, इसमें हम लोग अटैच करेंगे दूसरा एक पार्ट, उसमें हम लोग देख सकते हैं। तो भाई नेपियर में भी वैसे ही करेंगे हम लोग, आधा नेपियर छोड़ देंगे, इसके पार्ट कर लेंगे और उसके बाद में हम लोग पार्ट में जानवरों को चराएंगे। इससे प्लस पॉइंट क्या होता है अपना कि भाई एक साथ पूरा का पूरा जानवर जो चारा होते हैं बकरियों में, वो स्पेशली ख़राब नहीं करते हैं और अच्छे से ग्रो हो जाता है, उसको ग्रो होने के लिए टाइम मिल जाता है। तो close grazing के लिए हम लोग अगर सोचें तो dashrath एक बढ़िया ऑप्शन है जो कि किसान भाई अपने खेत में प्लांटेशन करके कर सकते हैं। और इसकी जो डंडियाँ होती है वो अच्छी खासी हार्ड और उसका जो तना होता है वो अच्छा खासा स्टिफ होता है। अगर ये देख सकते हैं आप यहाँ पे बहुत ही स्टिफ है, देखिए कितना बड़ा है तना। अगर इतना स्टिफ जो तना है, बकरी उस पर बैठ भी जाती है, पैर रख देती है, तो ये चारा ख़राब नहीं होता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है dashrath का। तो dashrath के साथ आप close grazing भी कर सकते हैं। धन्यवाद किसान भैया।